नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ayushman Bhava में। मैं हूं Preeti Singh. Ayushman Bhava में आज हम बात करेंगे कोविड की, कोरोना की। कोरोना वायरस का संक्रमण देश में पिछले कुछ दिनों से तेज गति से बढ़ता देखा जा रहा है। हालात ऐसे हैं कि छह महीने में पहली बार तीन दिनों से लगातार तीन हजार के आसपास लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। कोरोना के जिस वेरिएंट यानी X B B point one point one six, ये जो वेरिएंट है, इसे बढ़ते मामलों के लिए जिम्मेदार माना जा रहा है। अध्ययनों में इसकी संक्रामकता की जो दर है वो काफी ज्यादा बताई जा रही है। पिछले एक महीने के आंकड़ों पर अगर नजर डालें तो ये पता चल रहा है कि संक्रमण के कारण जो मरने वालों की संख्या है उसमें भी काफी उछाल आया है। क्या ये आंकड़े जो है वो गंभीर स्थिति की तरफ इशारा कर रहे हैं, क्या संकेत दे रहे हैं, आज हम इसी पर बात करेंगे। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO के अनुसार पिछले 28 दिनों में भारत में Covid19 से होने वाली मौतों में 114% से अधिक की वृद्धि हुई है। वहीं जो संक्रमण के आंकड़े हैं उनमें 437% का उछाल आया है। कोरोना के ओमाइक्रोन वेरिएंट को गंभीर रोगों और मौत का कारक नहीं माना जाता रहा है, पर ये जो आंकड़े हैं वो चिंता जरूर बढ़ा रहे हैं। तो आज बात कोविड की करेंगे और इस पर हर जरूरी चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में तीन खास मेहमान मौजूद हैं जो कि अलग-अलग पैथी से जुड़े हुए हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर संजय राय जो कि प्रोफेसर हैं department of community medicine AIIMS. आपका बहुत-बहुत स्वागत है डॉक्टर संजय राय, शुक्रिया Ayushman Bhava में हमारे साथ जुड़ने के लिए। साथ ही हमारे साथ डॉक्टर राजगोपाला एस जुड़े हुए हैं, एसोसिएट प्रोफेसर और हेड हैं डिपार्टमेंट ऑफ कौमारभृत्य, All India Institute of Ayurveda. आपका भी डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत है। इसके अलावा होम्योपैथी विशेषज्ञ डॉक्टर पद्मालय रथ हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, साइंटिस्ट थ्री हैं doctor DP Rastogi, Central Research Institute for Homeopathy. आपका भी डॉक्टर रथ बहुत बहुत स्वागत और शुक्रिया Ayushman Bhava में हमारे साथ जुड़ने के लिए। जो WHO की हालिया रिपोर्ट है वो कह रही है कि भारत ही नहीं बल्कि पूरे दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में नए कोविड मामलों में अचानक वृद्धि देखी गई है, जबकि वैश्विक स्तर पर जो मामले हैं उनमें लगभग 27% की कमी आई है। भारत के अलावा दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य देश इंडोनेशिया, थाईलैंड, मालदीव, नेपाल में भी कोरोना के नए मामलों में बढ़ोतरी हुई है। WHO ने कहा है कि पूरे दक्षिण एशिया क्षेत्र में पिछले 28 दिनों की अवधि में लगभग एक सौ बावन प्रतिशत की वृद्धि हुई है और कोरोना मामलों में वृद्धि को देखते हुए जो नया ओमाइक्रोन वेरिएंट है X B B point one point one six और इसके अलावा जो वेरिएंट है उन पर बारीकी से फिलहाल नजर रखी जा रही है।
पिछले कुछ दिनों से देश में कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अब एक बार फिर कोरोना वायरस भारत में डराने लगा है। ओमाइक्रोन XBB.1.16 सब-वेरिएंट देश में कोरोना के प्रसार का बड़ा कारण माना जा रहा है। कई स्टडी में सामने आ चुका है कि कोरोना का ये नया वेरिएंट बहुत ज्यादा संक्रामक है, यानी इसकी एक से दूसरे व्यक्ति को संक्रमित करने की क्षमता अन्य वायरस के मुकाबले बेहद तेज है। ये उन लोगों को भी संक्रमित कर रहा है जो वैक्सीन लगवा चुके हैं। वैज्ञानिक लगातार कोरोना के नए वेरिएंट पर शोध कर रहे हैं, ये जानने के लिए कि ये वायरस आखिर कितना घातक साबित हो सकता है। स्टडी में सामने आया है कि जिन लोगों को वैक्सीन लग चुकी है उन्हें कोरोना वायरस इन्फेक्टेड तो कर रहा है, मगर खतरा बहुत कम है। गंभीर लक्षण उनमें कम देखे जा रहे हैं। वहीं विशेषज्ञ इससे भी इनकार नहीं कर रहे हैं कि कोरोना का म्यूटेशन Vaccination वालों के लिए खतरा बन सकता है। वहीं जिन लोगों को वैक्सीन नहीं लगी है उन्हें इस वायरस का खतरा बहुत ज्यादा है। देश में Covid19 के एक्टिव मामलों में वृद्धि तो हो ही रही है, साथ ही साथ मामूली सर्दी जैसे लक्षणों के साथ फ्लू के मामले भी काफी बढ़ रहे हैं। ऐसे में हर कोई ये जानना समझना चाहता है कि कोरोना इतनी तेजी से पैर क्यों और कैसे पसार रहा है और आखिर इससे बचाव के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो कोरोना से जुड़ा, कोविड से जुड़ा अगर आपके मन में भी कोई सवाल है, जो भी जानकारी इससे जुड़ी आप लेना चाहते हैं, आज आप हमारे कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। हमारे जो नंबर हैं वो लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, हमें कॉल कीजिए और पूछिए अपने सवाल। तमाम जो स्वास्थ्य विशेषज्ञ स्टूडियो में मौजूद हैं वो आपके हर सवाल का जवाब देंगे। डॉक्टर संजय राय, आपसे शुरुआत करूंगी और पहले कॉलर भी क्योंकि हमारे साथ जुड़ गए हैं, पहले उनका सवाल ले लेते हैं। हिमांशु हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बिहार से इन्होंने हमें कॉल किया है। आपका स्वागत है हिमांशु, बताइए क्या प्रश्न है आपका। टीवी की आवाज बिल्कुल कम कर दीजिए हिमांशु और एक बार में अपना प्रश्न पूछिए।
मैम मेरा क्वेश्चन ये था, हेलो,
पूछिए, आप पूछिए, एक बार में सवाल पूछिए।
मैम मेरा क्वेश्चन ये था कि मेरे एक रिलेटिव हैं, उनको पिछले तीन महीना से लगातार खांसी हो रही है और उसमें कोई आ, दवा लेने पे सुधार नहीं हो रहा है, तो ऐसे में आ, कैसे पता चलेगा कि उन्हें मतलब ओमिक्रोन?
हम्म। किसी डॉक्टर को दिखाया है उन्होंने अब तक?
हाँ दिखलाया है।
क्या बताया डॉक्टर ने?
डॉक्टर ने मेडिसिन्स दिए हैं।
खांसी की वजह नहीं बताई है उन्होंने, क्या है?
नहीं।
ठीक है, हम डॉक्टर से आपके सवाल का जवाब लेते हैं। डॉक्टर संजय राय, तीन महीने तक खांसी, क्या वजह हो सकती है?
देखिए, खांसी की कई वजह होती है।
हम्म।
आ, इन्होंने बताया तीन महीने से, तो दो हफ्ते से ज़्यादा कोई भी खांसी अगर रहता है तो हो सकता है टीबी के लिए भी, ये हर जगह प्रचार भी किया जाता है कि टीबी के कारण से भी ऐसा हो सकता है और सिर्फ खांसी भी हो सकता है।
हम्म।
दूसरा है, आजकल ये देखने में आया है कि कोविड होने के बाद, जिसको हम लॉन्ग कोविड कहते हैं, उसमें भी खांसी जो है काफ़ी दिनों तक रह रहा है, एक दो तीन तीन महीने तक रह रहा है, उस वो भी एक हो सकता है। तीसरा कारण ये हो सकता है कि अभी जो है फ्लू का सीजन भी चल रहा है, जिसमें जो एच थ्री एन टू इस समय सर्कुलेशन में जो स्ट्रेन मतलब फ्लू है, हर साल ये सीजन फ्लू का होता है और इस समय फ्लू से इन्फेक्शन होता है, जो इन्फ्लुएंजा वायरस जिसको हम कहते हैं, और उसके कारण से भी सेम सिम्टम्स होते हैं जो ऑलमोस्ट कोविड के हैं। बुखार आना, आपका जो है शरीर में दर्द रहना और खांसी होना, कॉमन कोल्ड जैसे लक्षण पाए जाना। तो इसलिए जो है अगर माइल्ड Cough है तो बहुत चिंता की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर सीवियर Cough उनको लगातार रह रहा है तो फिर जो है किसी डॉक्टर को दिखाएं फिर से, और वो खुद ही जांच कर लेंगे, उनको दिखाते रहना चाहिए। नहीं अगर आराम मिल रहा है तो आप उनके और भी कुछ टेस्ट होंगे कि कहीं ऐसा तो नहीं कि टीबी है, या हो सकता है लॉन्ग कोविड के कारण से हो, तो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स देखेंगे, इन्फ्लेमेशन शरीर में ज़्यादा है तो फिर उसको ट्रीट करेंगे।
हम्म, बिल्कुल, यानी सिर्फ ऐसे ही दवाई लेते रहने से फ़ायदा नहीं होगा, पहले उसका कॉज, उसकी जड़ जाननी होगी।
जी नहीं।
इसके लिए किसी अच्छे डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए आप। हमारे साथ राम बाबू जुड़े हैं, मध्य प्रदेश से हमें कॉल किया है। स्वागत है आपका राम बाबू जी, बताइए क्या प्रश्न है आपका, पूछिए।
हेलो।
एक बार में अपना सवाल पूछिए।
हेलो, जिन लोगों को वैक्सीन नहीं लगी उनका क्या है?
जी। ठीक है, आ, बार बार इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि वैक्सीन लगवाई जाए। डॉक्टर राजगोपाला, वैक्सीन को लेकर आप होम्योपैथी, आयुर्वेदा को फॉलो करते हैं और होम्योपैथी को भी हम जानते हैं और साथ ही हम Allopathy को भी इंक्लूड करते हुए चल रहे हैं।
आयुर्वेदा
लेकिन मैं तीनों स्वास्थ्य विशेषज्ञ से इसलिए ये कमेंट लूँगी क्योंकि Vaccination को लेकर तमाम लोगों में अभी भी भ्रम है और कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई है। हालांकि भारत एक नया रिकॉर्ड बनाते हुए आगे चल रहा है Vaccination को लेकर। आपकी आयुर्वेदिक विशेषज्ञ के नज़रिए से Vaccination को लेकर क्या नज़रिया है, बताइए।
Vaccination डीसी स्पेसिफिक, व्याधि स्पेसिफिक होता है और ये कोरोना के लिए जो Vaccination आया है वो कोरोना स्पेसिफिक है। तो हमारा राय ऐसा है कि Vaccination लेना चाहिए, उसके साथ साथ क्षेत्र, शरीर को बलवान, अपना इम्यूनिटी स्टेटस को बलवान करना चाहिए, सिर्फ Vaccination लेना नहीं,
हम्म, बिल्कुल ठीक है, यानी दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं, बिल्कुल।
दोनों ज़रूरी है।
डॉक्टर पद्मालय रथ, Vaccination को लेकर मैं चाहूँगी आप भी थोड़ा सा संदेश दीजिए लोगों को।
Vaccination जैसे गवर्नमेंट ने किए है कि Vaccination लेना है, मगर Vaccination लेने से ही हम कोविड फ्री हो जाएंगे, हमें और कोविड नहीं होगा, इसके लिए कोई हम वादा नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा जो आज वैक्सीन जिस वायरस के अगेंस्ट में दे रहे हैं, कल वो वायरस दूसरा म्यूटेशन में जा रहा है, तो उसके लिए वो जो हम वैक्सीन तैयार किए हैं वो उसके लिए काम नहीं, कारगर नहीं हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म
फिर भी एक गवर्नमेंट की योजना है, हम सारे वैक्सीन को लेना चाहिए, अपनाना चाहिए, मगर साथ के साथ हमारा इम्यूनिटी को भी हमें बढ़ानी चाहिए।
बिल्कुल।
जैसे कि हम अपना जैसे शरीर का देखभाल ठीक से करना चाहिए, हमें ये कोविड प्रोटोकॉल को माननी चाहिए, हमारे सामाजिक दूरता मेंटेन करनी है, मास्किंग यूज़ कर Mask यूज़ करनी चाहिए, हैंड सैनिटाइजेशन जैसे WHO के द्वारा बताया गया है वो मेंटेन करनी चाहिए।
हम्म।
और जो हमारा हाई रिस्क ग्रुप है उन लोगों के लिए भी हमें देखना चाहिए कि जैसे मतलब बुज़ुर्ग लोग हैं और प्रेग्नेंट वुमेन हो गए और जिनको मतलब कुछ कोमॉर्बिडिटी है वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा उसके लिए मतलब केयरफुल रहेंगे कि मतलब उनको कोई बीमारी ना हो और रोग और ना बढ़े।
हम्म। हम्म। जी। ना हो। बिल्कुल।
और साथ के साथ हमारा जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम का हम केयर रखेंगे, इसके लिए हमारा लंग्स वॉल्यूम कैसे बढ़ेगा इसके लिए हम डेली व्यायाम करेंगे, ये सारे करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। बाकी और बातें हैं उनका ध्यान रखना होगा। Vaccination को लेकर जो भी अब तक अध्ययन हुए हैं वैक्सीन के एफिकेसी को लेकर, आप डॉक्टर संजय राय क्या बताएंगे? कई कुछ जो ऐसे लोग हैं जो वैक्सीन से अभी भी डर रहे हैं, हालांकि अब तो हम आगे और बूस्टर डोजेज में भी आगे जाने की बात कर रहे हैं।
देखिए, तीन तीन साल पुराना वायरस हो चुका है, तो कोविड के 19 के बारे में, सार्स कोरोना वायरस 2 के बारे में और वैक्सीन के बारे में, क्योंकि वैक्सीन भी दो साल पुराना हो चुका।
जी।
इंडिया में हमने जनवरी 2021 में शुरू की थी, 16 जनवरी से।
हम्म।
कई देशों में जो है दिसंबर 2020 में ही शुरू हो गया था, तो दो साल से ज़्यादा वैक्सीन के बारे में भी हमारे पास काफ़ी एविडेंस जनरेट हो चुका है। मुझे याद नहीं है कि किसी बीमारी के लिए इतने ज़्यादा रिसर्च या इतने ज़्यादा पब्लिकेशन इतने कम समय में हुए हैं। पिछले तीन साल में जिस तरीके से कोविड के बारे में रिसर्च हुए हैं और पब्लिकेशंस आए हैं, वह मतलब कंपेयर ही नहीं किया जा सकता है। और आज की डेट में हमें जो भी निर्णय लेना चाहिए उसको देख के लेना चाहिए। देखिए, वैक्सीन का बहुत बड़ा रोल था सीवियरिटी को घटाने में, डेथ को घटाने में, जब पूरा पॉपुलेशन हमारा ससेप्टेबल था। धीरे धीरे इन्फेक्शन सारे लोगों को हो गया। इन्फेक्शन होने के बाद जिनकी डेथ होनी थी हो गई, बट जो लोग बच गए वो भी इम्यूनिटी देते हैं, अच्छा प्रोटेक्शन मिलता है। वैक्सीन उसी प्रिंसिपल पे काम करता है जिस पे नेचुरल इन्फेक्शन काम कर रहा होता है, सो ऑलमोस्ट दोनों से ही प्रोटेक्शन मिलता है और लंबे समय तक प्रोटेक्शन मिलता है। वैक्सीन में यह है कि कुछ समय बाद जो है छः से आठ नौ महीने बाद वैक्सीन का प्रोटेक्शन लेवल हुआ नहीं रह जाता और इसलिए जो है हमें बूस्टर की ज़रूरत पड़ती है। जबकि जो अभी अध्ययन आए हैं, बहुत से अध्ययन आ चुके हैं अब तो, जो रिसर्च हुए हैं कि एक बार नेचुरल इन्फेक्शन होने के बाद जो है जो आपको प्रोटेक्शन मिलता है वो काफ़ी लंबे समय तक मिलता है। इवन तो कुछ स्टडी ये कहती हैं, वो नेचर में पब्लिश हुआ था, हाई इम्पैक्ट जर्नल है, कि हो सकता है आपको लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी मिल जाए एक बार कोविड होने के बाद सीवियरिटी डेथ से री इन्फेक्शन हो सकता है, बार बार इन्फेक्शन हो सकता है। तो अब जो है वैक्सीन का जो है उस तरीके का रोल उतना नहीं रहा जितना हमारा पहले था। वैक्सीन ने बहुत ही ज़्यादा लाइफ बचाई है, इसमें कोई शक नहीं है। इस समय पूरी दुनिया में हम करीब सैंतीस वैक्सीन को अप्रूव कर चुके हैं कोविड के लिए और पूरी दुनिया में दे रहे हैं। तो इसलिए जो है अब स्ट्रेटजिक Vaccination का जो है गवर्नमेंट मॉनिटर कर रही है, ऑलरेडी जो है गाइडलाइंस रोज़ हमारे बदलते रहते हैं, तो जो भी गवर्नमेंट गाइडलाइंस आती है उसको लोगों को फॉलो करना चाहिए।
हम्म।
<clears throat> जहाँ तक साइंस की बात है तो साइंस में हमें जो है इसके करेक्टरिस्टिक को, जो वायरस का करेक्टर है उसको मॉनिटर करना चाहिए कि क्या यह वैक्सीन लगने के बाद भी खतरा पैदा कर रहा है, ये आपके जो है नेचुरल इन्फेक्शन होने के बाद भी कर रहा है, तब प्रॉब्लम हो सकती है। अनलाइकली है कि ऐसा होने वाला है, तो इसलिए जो है अभी कुछ ऐसा जो है गाइडलाइंस में चेंज नहीं आ रही। गवर्नमेंट इसको जो है अभी अब कुछ दिन पहले ही जो है गवर्नमेंट ने सारे स्टेट को लिखा था कि जीनोम सीक्वेंसिंग करते रहें, इसको मॉनिटर करना ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म। जी जी बिल्कुल। और अब कार्यक्रम में अगले कॉलर जुड़ गए हैं, अमृत कुमार हमारे साथ बिहार से जुड़े हुए हैं, उनका हम कॉल लेते हैं। आपका स्वागत है अमृत जी, बताइए क्या प्रश्न है आपका?
है हमने दोनों डोज और बूस्टर भी ले लिया है, उम्र बावन साल हो गया।
हम्म।
और हफ्ता दिन से मैडम, हफ्ता दिन हुआ ना, हफ्ता दिन से सीना में दर्द कभी बाएं कभी दाएं हो रहा है, क्या करें इसके लिए?
जी। आपने डॉक्टर को नहीं दिखाया अभी तक?
नहीं, हफ्ते इधर तो ठीक था, फिजिशियन से दिखाया था, लेकिन हफ्ता दिन से हो रहा, तो क्या करें इसके लिए? ईसीजी कराएं या क्या करें? आप लोग से राय लेना चाह रहे हैं।
ठीक है, और कोई भी सिम्टम है आपको?
ना, और कोई सिम्टम नहीं है।
ठीक है। डॉक्टर राजगोपाला, क्या वजह हो सकती है इसके पीछे?
ये सीने में दर्द होने के लिए बहुत सारा वजह है।
हम्म।
ये अभी वक्ता प्रश्न पूछते पूछ रहे थे ईसीजी करना है क्या, तो हार्ट हार्ट का कारण भी हो सकता है, चेस्ट लंग्स का कारण भी हो सकता है, या सिंपल डाइजेशन रिलेटेड भी हो सकता है।
हाँ।
मैं ये अनुरोध करूंगा कि अच्छे डॉक्टर को दिखाए, दिखा के परामर्श करना ही चाहिए।
क्या ये किसी तरह लक्षण हो सकता है कोविड का? बूस्टर डोज भी लगवा चुके हैं, बावन साल इनकी उम्र है।
ये ये कोविड का नहीं लग रहा है, कोविड लक्षण बोल के नहीं लग रहा है, फिर भी डॉक्टर का परामर्श करना बहुत ज़रूरी है।
अच्छा, ठीक है।
उसको लाइटली ना ले।
हाँ हाँ बिल्कुल, क्योंकि हफ्ते भर से ये सिम्टम इनको नज़र आ रहा है, तो इसलिए आपको डॉक्टर को जल्द से जल्द दिखाना चाहिए।
लक्षणों को। से हो रहा है, हो रहा है, दिखाना।
इसके अलावा डॉक्टर पद्मालय रथ, जब मैं होम्योपैथी को लेकर बात कर रही हूँ तो Covid19 में हमने देखा होम्योपैथी ने भी किस तरह से आ, मदद की है इस दौरान। अब आप जो नए वेरिएंट्स लगातार आ रहे हैं, इस बार भी नए वेरिएंट की बात हो रही है, होम्योपैथी कैसे मदद कर रहा है बताइए थोड़ा।
जैसे भी अभी जो नई वेरिएंट आ रही है उसके लिए भी वही फ्लू लाइक सिम्टम्स आ रही है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को अटैक कर रही है, तो सिम्टम्स अभी भी वही खांसी जुकाम इसी टाइप की हो रही है।
हम्म।
तो वही हमने जो जेनस एपिडेमिकस निकाले थे कि आर्सेनिक एल्बम हो रही है, वो एक फ्लू के लिए, कॉमन फ्लू के लिए बहुत कारगर दिखा गया है। इसको एज ए प्रिवेंटिव मेजर, मतलब इसमें क्या होती है ना, इसको देने से इम्यूनिटी बूस्ट होती है तो लोगों में से जिनको मतलब और डिपेंड करती है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप आर्सेनिक ले लिए तो और कोविड को लगातार आपका एक्सपोजर होता रहेगा और आपको कोविड नहीं होगा, ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वो डिपेंड करती है वायरल लोड कितना हो रही है उसका, जिस पर्सन को हो रही है उसका कोई बहुत सारे कंफाउंडिंग फैक्टर रहती है, उसका एज क्या है, उसका कोई कोमॉर्बिडिटी है कि नहीं, और सारे के ऊपर डिपेंड करती है।
हम्म। हम्म।
तो अभी हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के लिए कई सारे मेडिसिन है और जो कि हमारा सिम्टम सिमिलरिटी को देख के हम उसको देख रहे हैं और ये कारगर भी हो रही है।
हम्म। बिल्कुल ठीक है।
एक और कॉलर हैं, सागर ने हरियाणा से हमें कॉल किया है, आपका स्वागत है सागर, क्या प्रश्न है बताइए।
मैम मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये जो नया वेरिएंट आया है वायरस का,
जी जी बताइए सागर, सवाल पूरा कीजिए।
मैम मैं ये मैम मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये जो नया वेरिएंट आया है
ठीक है,
वायरस का, मैम इसका जेनेटिक मटेरियल लगभग कितना डिफरेंट है पहले वायरस से?
अच्छा ठीक है। डॉक्टर संजय राय, नए वेरिएंट को लेकर अब तक क्या क्या पता लग पाया?
देखिए, जो नए वेरिएंट के बारे में जानकारी, और ये नहीं कि अभी दो चार दिन पहले आया है, हमारी कंट्री में भी जनवरी में भी रिपोर्ट हो चुका है, इवन सितंबर में भी रिपोर्ट हो चुके थे कुछ केसेस।
हम्म। ठीक है,
तो छः महीने के तो काफ़ी इसके बारे में जो ओमिक्रॉन था, ओमिक्रॉन वेरिएंट का ही एक ये स्वरूप है। जैसे वेरिएंट ऑफ कंसर्न हम कहते हैं जब बहुत बड़ा म्यूटेशंस हो जाते हैं और वो वायरस ज़्यादा चेंज हो जाता है। जैसे ओरिजिनल वुहान वायरस था, उसके बाद अल्फ़ा आया, अल्फ़ा के बाद जो है बीटा आया था, बीटा के बाद डेल्टा आया था, जो हमारे यहाँ सेकेंड वेव आई थी पिछले साल 2021 में, पिछले के पिछले साल 2021 आपकी April और मई में जो काफ़ी जो है जिसने कोहराम मचाया था वो डेल्टा वेव था। उसके बाद ये आया था आपका ओमिक्रॉन। ओमिक्रॉन जो है पहली बार रिपोर्ट हुआ था आपके साउथ कोरिया और सॉरी साउथ अफ्रीका और बोत्सवाना नवंबर 2021 में। हमारे यहाँ जो इसका वेव आया था जनवरी 2022 में वेव आया था, एक साल पहले। उसमें भी म्यूटेशंस होते रहते हैं क्योंकि आरएनए वायरस ही म्यूटेशंस होते रहते हैं, बट इतना बड़ा म्यूटेशंस उसमें नहीं हो गया है। जो म्यूटेशंस होने के बाद जो, जो ये अभी वेरिएंट है, ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न नहीं है, उसी का लीनेज है ओमिक्रॉन का ही। <clears throat> इसमें जो है इसकी इन्फेक्टिविटी अब तक जितने भी वेरिएंट हैं उनसे सबसे ज़्यादा है, तो ये हाईली इन्फेक्शियस है। जैसे ओरिजिनल वुहान में तो एवरेज एक आदमी जो है दो को आसपास करता था, ये जो है तीन से लेके और आठ के बीच में कुछ भी इसकी जो है इन्फेक्टिविटी है, तो बहुत ही ज़्यादा है, उसे टू टू थ्री टाइम्स जो है ओरिजिनल वुहान वायरस से ज़्यादा इन्फेक्टिविटी है। मतलब एक आदमी अगर को इन्फेक्शन होता है तो इतने लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है। लेकिन आप उसकी चिंता ना करें क्योंकि सरकार उसको मॉनिटर कर रही है कि क्या यह बहुत ज़्यादा खतरनाक है, ऐसा अभी कुछ भी नहीं आया है ये खतरनाक ज़्यादा है।
ठीक है,
जो भी हमारे पास एविडेंस है वो ये है कि इन्फेक्टिविटी ज़्यादा है, लेकिन बहुत ही बड़ा खतरनाक है इसका एविडेंस नहीं है।
जी ठीक है। डॉक्टर राजगोपाला, आयुर्वेद कैसे देखता है या अलग अलग वेरिएंट का आना, उसके हिसाब से अपने शरीर को तैयार करना कैसे देखता है आयुर्वेद, इसका अध्ययन कैसे करता है?
देखिए, आयुर्वेद में भी ऐसे जो कंटेजियस यानी एक से एक संक्रामक रोग, इसका उल्लेख दिया हुआ है और उसमें एक व्याधि आता है ज्वरा बोल के। ज्वरा मतलब फीवर है।
हम्म।
फीवर ये Covid19 जो भी वेरिएंट जितना भी आया है उसमें एक मुख्य लक्षण था फीवर, ज्वर आना, शरीर का ताप बढ़ना, उसके साथ साथ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन था पहले वे में, सेकंड इसमें ज़्यादा ज़्यादा कार्डियक या ब्लड रिलेटेड लक्षण दिख, दिखते थे। अभी जो आ रहा है उसमें रेस्पिरेटरी रिलेटेड ही मिल रहा है। तो सांक्रामिक रोग नया नहीं है और आयुर्वेद ये बोलता है कि जो भी सांक्रामिक रोग है उसको रोकना है, मतलब निदान को रोकना है। तो प्रिवेंशन इज़ बेटर. जो भी हमारा प्रिवेंटिव मेजर्स अभी हमारा पास है, जो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, हैंड हाइजीन से लेके Mask पहनना और टच या कांटेक्ट जो आना उसको रोकना, तो ये आयुर्वेद भी बोलता है और इसको रोकने के लिए भी रास्ता बताया हुआ है। और शरीर को, शरीर का व्याधि क्षमता जो कैपेसिटी है उसको बढ़ाने का क्रिया करना चाहिए। वो आयुर्वेद ये बोलता है कि आहार विहार, आहार और विहार अच्छा है।
हम्म।
विहार मतलब जो जो भी प्रिवेंटिव मेजर्स बोले हैं वो आहार हमारा खुराक खाने वाला, ये चीज़ अच्छा होना चाहिए। जो सीजनल फ्रूट, सीजनल वेजिटेबल जो इस इस पर्टिकुलर समय में ज़्यादा मिलता है वो हमारा शरीर के लिए अनुकूल कर होता है, व्याधि प्रतियो व्याधि प्रतिरोध शक्ति को बढ़ाने वाला होता है। तो ऐसे चीज़ों को हमें लेना चाहिए, हैंड हाइजीन मेंटेन करना चाहिए, Vaccination साथ में लेना ही चाहिए क्योंकि Vaccination भी रोग प्रतिरोध शक्ति को बढ़ाता है, दो डिसीज स्पेसिफिक है तो भी।
हम्म।
और उसके साथ साथ कुछ सिंपल मेजर्स है जो नाक के द्वारा या मुंह के द्वारा आता है, तो इसको मुंह को तो ढक सकते हैं Mask से, नाक को भी रख सकते हैं। उसके साथ साथ कुछ ऑयल, तेल मीडियम अगर नाक में लगाते हैं, एक अणुतैल बोल के है, अणुतैल के ऊपर बहुत सारा रिसर्च हुआ है और ये डस्ट पार्टिकल के साथ साथ वायरस बैक्टीरिया को भी काफ़ी हद तक रोकता है।
हम्म।
उसको नाक में डालना, नाक में अप्लाई करना या नाक में नस्य के रूप में एक या दो बूंद डालना, जब भी घर से बाहर निकलते हैं ये डालना, उसके ऊपर से Mask पहनते हैं तो डबल प्रोटेक्शन मिलेगा।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे करके हमें रोग को रोग को आने को रोकना चाहिए, स्प्रेड होने का भी रोकना चाहिए।
ठीक है, ठीक है। तो यानी ये जो प्रिवेंटिव मेजर्स की आप बात कर रहे हैं, इसमें एक बड़ा रोल आयुर्वेद निभा सकता है। डॉक्टर पद्मालय, जैसे आपने भी बताया प्रिवेंटिव मेजर्स को लेकर कि होम्योपैथी किस तरह से मदद कर रहा है, क्योंकि इस दौरान बहुत सारी जानकारी है और कुछ गलत है कुछ सही है, ऐसे में कुछ दवाइयाँ हैं होम्योपैथी की भी जिनको लेकर नाम बहुत आम है कि इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। क्योंकि होम्योपैथी को लेकर जितना मुझे पता है बहुत ही इंडिविजुअलाइज्ड और बहुत ही आप लोग हर व्यक्ति को देख के उस हिसाब से दवा दी जाती है, तो ऐसे में एक होम्योपैथी विशेषज्ञ की सलाह लेना किसी भी दवा को लेने से पहले कितना ज़रूरी है?
हाँ, डेफिनेटली कोई भी आप मेडिसिन लेने के लिए मतलब ये तो मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट होती है।
हम्म।
जैसे कि कोविड सेकेंड वेव आया था उस टाइम पे बहुत निकल चर्चा में आया था कि एस्पिडोस्पर्मा आप ले लीजिए, सब लोग व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी को फॉलो करके ये मेडिसिन वो मेडिसिन ले रहे थे, मगर ये हानिकारक भी हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमारे भी फार्माकोविजिलेंस डिपार्टमेंट में भी आजकल बहुत सारे होम्योपैथिक मेडिसिन का भी साइड इफ़ेक्ट सो कर मतलब होम्योपैथिक मेडिसिन का मिनिमम साइड इफ़ेक्ट्स है, मगर ऐसे नहीं बोल सकते कि साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, क्योंकि कोई भी मेडिसिन आपका वो अच्छा भी काम कर सकता है, डिपेंडिंग अपन इट्स डोज ये बहुत बुरा हानिकारक भी हो सकती है।
भी हो सकता है। हम्म।
तो इसलिए हमें हमेशा कोई भी डॉक्टर की सलाह लेके ही हमें दवाई लेनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब आर्सेनिक बोला गया है तो हम लगातार दो चार महीने, पाँच महीने, छः महीने तक रोज़ तीन तीन डोज लेते रहे, वो हमारे लिए हानिकारक हो सकती है, क्योंकि ये ड्रग डिजीज़ जो आइट्रोजेनेसिस होती है, जो फिजिशियन कॉजिंग डिजीज़ है, मेडिसिन कॉजिंग डिजीज़, वो हो सकती है।
बिल्कुल। हम्म। हो सकता है। ठीक है, डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।
तो इसलिए हम इसको अवॉइड कर सकते हैं।
ठीक है, एक कॉलर हैं प्रियंका, हमारे साथ जुड़ी हैं नोएडा से, इन्होंने हमें कॉल किया है। आपका स्वागत है प्रियंका, बताइए क्या सवाल है आपका, पूछिए।
हाँ। एक्चुअली मुझे लास्ट दस दिन से फीवर, कोल्ड और Cough है। फीवर तो अभी कम हो गया है, Cough एंड कोल्ड बहुत ज़्यादा है। मगर मैं जब डॉक्टर को दिखा रही हूँ और R T P C R test भी करवा रही हूँ तो उसमें कोविड नहीं आ रहा है, मगर मेरे बॉडी में जान ही नहीं है और मैं उठ हिलने में व उठने में मुझे बहुत तकलीफ हो रही है और सर एकदम भारी रह रहा है हर समय।
ठीक है, ठीक है, ठीक है प्रियंका, आप हमारे साथ कॉल पर रहिए, हो सकता है डॉक्टर आपसे कुछ सवाल करें। डॉक्टर संजय।
देखिए, इस समय फ्लू सीजन भी है, तो एक तो फ्लू भी हो सकता है अगर कोविड की जांच की कोविड नहीं आए। दूसरा, कोई ज़रूरी नहीं कि कोविड हो तो हमेशा जांच में आ ही जाएगा। वह सैंपल लेने की विधि पे, ट्रांसपोर्ट हमने कैसे किया उस पर डिपेंड करता है, और अगर ठीक से सैंपल नहीं आया है तो निगेटिव भी आ सकता है। प्लस टेस्ट की एक लिमिटेशन होती है, हंड्रेड परसेंट वो पॉजिटिविटी नहीं दिखाता है, तो कई कारण हो सकते हैं निगेटिव आना। तो ये नहीं कहा सकता कि निगेटिव आना जो है ये कहता है कि आपको कोविड नहीं हो सकता है, कोविड भी हो, साथ साथ आपको ये भी हो सकता है कि इन्फ्लुएंजा भी हो, फ्लू भी हो, दोनों भी हो सकते हैं, या सिर्फ कोविड ना हो के फ्लू भी हो सकता है। लेकिन दोनों का ये है कि 10 दिन हो गए हैं तो दोनों जी 10 दिन से ज़्यादा ही नहीं करते। हो सकता है आपको पहले कोविड हुआ है, बाद में फ्लू हो गया हो, दोनों एक साथ हुआ हो, या पहले कोविड हुआ बाद में फ्लू हुआ हो, लेकिन इनकी एक अवधि है, यूजुअली पाँच से सात दिन जो है वायरस की अपने आप अवधि है, सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है, ये कोई ऐसी ड्रग नहीं है कि तुरंत दे दें और आप ठीक हो जाते हैं। तो 10 दिन अगर हो गए हैं तो आपको मॉनिटर करना चाहिए, स्पेशली ऑक्सीजन को ज़रूर मॉनिटर करें। अगर ऑक्सीजन ही सब कुछ ठीक है, फीवर आप कह रही हैं कि आपका कम हो गया अब नहीं है, तो ग्रेजुअली जो है ये भी सबसाइड हो जाना चाहिए। लेकिन अगर सिस्टम परसिस्ट करते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से कंसर्न करना चाहिए, या अगर आपका ऑक्सीजन का लेवल जो है चेंज होता है, गिरता है, तो तुरंत डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए।
ठीक है डॉक्टर राजगोपाला, इस तरह के जो तबीयत ख़राब है, जो एक हफ्ते से प्रियंका ने अपनी परेशानी बताई है, इसमें आयुर्वेद कैसे मदद करेगा?
जैसे देखिए डॉक्टर साहब ने बताया परामर्श करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दस दिन का या दस दिन से ज़्यादा हो, हो गया रेस्पिरेटरी यानी खांसी आना, तो एक हफ, दो हफ्ते से ज़्यादा खांसी है तो ट्यूबरक्लोसिस या टीबी होने का भी संभावना है, या रेस्पिरेटरी और का कारण हो सकता है, तो जांच करना बहुत ज़रूरी है, पहला चीज़।
हम्म। हम्म हम्म
दूसरा है कि कुछ होम रेमेडीज़ घर में कुछ व्यवस्था कर सकते हैं, जैसे आहार विहार में हमेशा गरम गरम पानी प्रयोग करना, खाना पीना गरम लेना, और जो कफ या खांसी को बढ़ाता है जैसे ठंडी वस्तु है, ऐसे चीज़ों को छोड़ना, ऐसे चीज़ों को ज़्यादा उपयोग नहीं लेना। और चाय पीने का आदत होता है लोगों को तो उसमें अदरक डाल के लेना, ऐसा नहीं है कि अदरक डाल के लेने से कम होगा बोल के, फ़ायदा मिलेगा, राहत मिलेगा।
हम्म
और दूसरा एक चीज़ है कि ये अच्छा है वो अच्छा है बोल के हमारा इसमें किचन रेमेडीज़ बहुत सारा है, ये अच्छा है वो अच्छा बोल के हम उसका अति प्रयोग करते हैं तो उसका नुकसान भी हो सकता है, तो उसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
हाँ। हाँ ठीक। बिल्कुल, इसके बारे में मैं आपसे सवाल करूंगी भी आगे, क्योंकि ये ये भी काफ़ी कुछ देखने को मिला है इस दौरान कि लोगों ने हद से ज़्यादा अगर किसी चीज़ का इस्तेमाल किया है तो उसके गलत परिणाम भी देखने को मिले, यानी फ़ायदा ना होकर बल्कि नुकसान हुआ है।
मिला है।
तो क्या करना है क्या नहीं करना है इस पर भी हम आगे बात करेंगे। आप कॉल कर सकते हैं, नंबर्स हमारे लगातार टीवी स्क्रीन पर चल रहे हैं। डॉक्टर पद्मालय रथ, जैसे आपने प्रिवेंटिव मेजर्स को लेकर मैंने जैसे कहा, आपने बताया, और आपने ये भी कहा कि बिना डॉक्टर की सलाह की होम्योपैथी दवाई भी नहीं लेनी चाहिए क्योंकि उसका भी अपना एक साइड इफेक्ट हो सकता है। ऐसे में क्या आप मानते हैं कि अगर प्रिवेंटिव मेजर्स भी अपनाए जाएं तो उसमें भी क्या गैप की ज़रूरत है, या अगर मान लीजिए डॉक्टर ने कोई दवा बता दी है तो उसको लगातार लिया जा सकता है, कैसे किया जाए, होम्योपैथी के रास्ते पर कैसे चला जाए आगे?
जैसे भी होम्योपैथी हो, Allopathy हो, आयुर्वेदा हो, यूनानी कोई भी पैथी हो, वो सारे का अब है कि डॉक्टर की परामर्श लेके ही हमें दवाई लेना, सेवन करनी चाहिए।
हम्म
कभी भी कोई भी डिजीज़ हो रही है तो पहले पेशेंट डॉक्टर के पास आएगा, उसका सिम्टम्स अपने हिसाब से जो जो है वो बताएंगे, फिर उसका सिम्टम सिमिलैरिटी देख के वो डॉक्टर जो जैसे बोलेंगे ऐसे ही लेना है।
हम्म
ऐसा नहीं कि एक बार पेशेंट आए उनके लिए अगर पाँच दिन के लिए डॉक्टर ने लिखे हैं तो पाँच दिन के बाद फिर उनका फुटफॉल सिक्स डे होनी चाहिए। अगर नहीं हो रही है तो फिर वो उस मेडिसिन को कंटिन्यू ना रख के वो चुप रहेंगे, फिर बाद में जब भी वो हो, होगा वो उस टाइम पे आएंगे, क्योंकि prevention is better than cure. और इसका नहीं है कि मतलब प्रिवेंस कोई डिजीज़ होने के लिए हमें क्या सावधानियाँ लेनी पड़ेगी वो सारा तो हम मेंटेन करेंगे, और साथ के साथ जो दवाई सेवन करेंगे वो डॉक्टर के परामर्श के हिसाब से।
हम्म
अदरवाइज़ हमें बहुत सारे उसका जो मतलब फ़ायदा होने के बदले में उसका नुकसान को भी सम्मुखीन होनी पड़ेगी, तो इसके लिए हमें केयरफुल रहना पड़ेगा।
हो सकता है। ठीक है, ठीक है। डॉक्टर संजय राय, क्योंकि अब इतना टाइम हो गया, अब कोविड से जूझ रहे हैं हम, लक्षण काफ़ी बदले हैं, मतलब सिम्टम्स बहुत ज़्यादा बदले हैं, शायद ही किसी और बीमारी में या मैं कहूँ कि किसी और वक्त में इतने सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हों। कैसे समझा जाए, कैसे, क्योंकि आपने कहा फ्लू भी इस समय बहुत ज़्यादा है, वायरल भी चल रहा है, ऐसे में सिम्टम्स को कैसे समझा जाए? और टेस्ट को लेकर भी आपने एक बात कही कि हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है कि वो पकड़ ले, तो क्या करे इंसान, बताइए।
जी हाँ, देखिए, अब उसके साथ मैंने ये भी कहा था कि सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है।
बिल्कुल।
सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ का मतलब होता है कि अपने आप उसकी एक अवधि होती है, उसमें ख़त्म हो जाता है। ज़्यादातर वायरल बीमारी जो हैं सेल्फ लिमिटिंग होती हैं।
हम्म हम्म
जहाँ तक इन्फ्लुएंजा, तो हर साल ये सीज़न इन्फ्लुएंजा का सीज़न ही कहा जाता है, फ्लू सीज़न कहा जाता है, क्योंकि जब ज़्यादा टेम्परेचर ना हो या बहुत कम टेम्परेचर ना हो तो उनके लिए फेवरेबल होता है। इस समय काफ़ी टेम्परेचर जो है तीस से कम डिग्री के आसपास रहता है, लेकिन वो बहुत ही कोल्ड भी नहीं है, चार पाँच डिग्री भी नहीं है, या लू नहीं बह रहा है। लू बहने पे भी जो है इन्फ्लुएंजा के वायरस जो है सर्वाइव ठीक से नहीं करते हैं। तो ये सीज़न है, हर साल जो है अलग अलग वेरिएंट आते रहते हैं, क्योंकि इसमें भी म्यूटेशन होते रहते हैं और हर साल नए वेरिएंट फ्लू के आते रहते हैं। सिम्टम्स ऑलमोस्ट वैसे ही होते हैं जैसे कोविड के सिम्टम्स हैं, कि रनिंग नोज होना, फीवर हो जाना, उसको actually L I influenza like I L I कहते ही हैं। I L I जो है कोविड में भी I L I symptom जो कहते थे कि इन्फ्लुएंजा लाइक सिम्टम्स इलनेस जो है, वैसे ही फीवर होना, सोर थ्रोट होना, गला खराब हो जाना, इसमें एडिशनल थोड़ा सा कि टेस्ट चेंज हो जाना जो इन्फ्लुएंजा में यूजुअली नहीं होता है, कि बिल्कुल मुंह का टेस्ट नहीं आ रहा है, या इन्फ्लुएंजा में बॉडी एक बहुत ज़्यादा होता है, बॉडी एक इसमें जो है प्रीडोमिनेंट सिम्टम्स नहीं है, बट बाकी सिम्टम्स दोनों ही एक जैसे हैं। तो ये कहना कि आपको इन्फ्लुएंजा है या ये कहना कि मतलब फ्लू या कोविड है, बड़ा डिफिकल्ट है कहना जब तक हम टेस्ट न करें। बट टेस्ट करने की भी बहुत ज़्यादा वह मतलब नहीं रह गया है, क्योंकि टेस्ट करने से क्या होगा कि आपको पता चलेगा जब तक टेस्ट का रिजल्ट आ रहा है आप एसिम्टोमेटिक होते जा रहे हैं, सेल्फ लिमिटिंग डिजीज होने के कारण पाँच से सात दिन है।
हम्म
जिनको इन्फेक्शन देना था, इवन आपको आज इन्फेक्शन हुआ, दो दिन बाद सिम्टम आए, लेकिन आप इन्फेक्शन अभी ट्रांसमिट कर देते हैं।
हम्म
तो ये सब देखते हुए जो अभी तक ग्लोबल एविडेंस आ गया, तो बहुत ज़्यादा एविडेंस आ गया है कि मॉनिटर करते रहना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये जानना कि कोविड है, इन्फ्लुएंजा है, वो बहुत मैटर आज की डेट में नहीं करता।
बिल्कुल ठीक है। तो जैसे आप सभी कह रहे हैं कि अपने आप को मजबूत बनाकर रखिए, यही एक रास्ता है बीमारी से लड़ने का भी, और जाहिर तौर पर इससे हम पार जल्दी पा जाएंगे, क्योंकि ये बात कही जा रही है कि इसकी कितनी लहर आएंगी ये अभी नहीं कहा जा सकता है। ऐसे में आपने जो बात कही डॉक्टर राजगोपाला कि जानकारी सही होना ज़रूरी है, और आयुर्वेद ठीक है आपको ठीक करेगा, लेकिन सही समय सही मात्रा उसका सबसे बड़ा नियम है। तो ऐसे में आप बताइए लोगों के लिए जो होम रेमेडीज़ की बात हो रही है, प्रिवेंटिव मेजर्स की बात हो रही है, उसमें क्या करना है और क्या नहीं करना है।
देखिए, होम रेमेडीज़ का बात करते हैं तो हमारा किचन ही एक बड़ा अच्छा फार्मेसी है।
हम्म माफ़ कीजिएगा डॉक्टर राजगोपाल, मैं आपको रोक रही हूँ, कॉलर्स हमारा वेट कर रहे हैं।
तो हमारा किचन में जो
रमन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका सवाल हम पहले ले लेते हैं। मध्य प्रदेश से हमारे साथ जुड़े हैं। रमन, आपका स्वागत है, बताइए क्या प्रश्न है आपका?
हेलो।
रमन वर्मा जी, आप सवाल पूछ सकते हैं, बताइए।
जी मैं ये बोल रहा था दो दो हफ़्ते से मेरी तबीयत खराब चल रही है।
हम्म।
तबीयत खराब चल रही दो हफ़्ते से थकान है और सर्दी है सर्दी मिट नहीं रही है। और खांसी चलती है हल्की हल्की।
आपने डॉक्टर को दिखाया है?
जी दिखाया मैंने दवाई दे रहे हैं लेकिन दवाई का असर खत्म होता फिर से वही वही कंडीशन बनी है।
दो हफ्ते से आप बता रहे हैं, ठीक है। और ये क्यों हो रहा है, क्या आपको बताया है डॉक्टर ने, क्या वजह है इसके पीछे?
वो ऐसे ही बोल रहा है मौसम वगैरह चेंज है इसलिए।
ठीक है, रमन वर्मा, आप थोड़ी देर हमारे साथ कॉल पर बने रहिए, हो सकता है डॉक्टर आपसे कुछ सवाल करें। डॉक्टर संजय राय, क्या वजह हो सकती है?
भाई मोस्ट लाइकली जैसे दो हफ्ते चल रहा है तो फ्लू सीजन कहा ना कि फ्लू दोनों ही इस समय चल रहे हैं, फ्लू भी चल रहा है, कोविड भी हमारा चल रहा है, दोनों का साथ इन्फेक्शन हो गया तो थोड़ी सी सिम्टम ज़्यादा हो जाते हैं, या ये कभी ठीक होने वाला है तब तक दूसरा हो गया।
तो हम्म। हम्म। हम्म।
होता क्या है, जब भी कोई वायरल इन्फेक्शन होता है, आपने ये देखा होगा कि कई बार हमें कॉमन कोल्ड होता है, वो भी कोरोना वायरस का ही एक ये है जो सर्दी जुकाम होते हैं सीजनल, लेकिन उसके बाद नाक बहना बच्चों का काफ़ी जो है एक्सपेक्टोरेशन होना, मतलब बलगम आना ये होता है, वह सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होता है। शरीर कमज़ोर हो जाता है, उस समय दूसरे इन्फेक्शन भी हो जाते हैं। तो पता चला आपको अभी जो है इन्फ्लुएंजा हुआ, उससे थोड़ा सा शरीर कमज़ोर था, इसलिए जो है साथ साथ कुछ दिनों बाद कोविड भी हो गया। तो इसलिए ये लंबा जो स्पेल चल रहा है ये दोनों होने के कारण से हो सकता है, या एक के कारण से अभी सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया। वो डॉक्टर को अगर रेगुलर दिखाते रहेंगे, अगर अभी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि यूजुअली वायरल डिजीज में एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं होता। बहुत से लोग सेल्फ मेडिकेशन करने लगते हैं, एंटीबायोटिक शुरू कर देते हैं, वह प्रॉब्लम ज़्यादा देता है, उनको फ़ायदा नहीं देता है। न इन्फ्लुएंजा पे एंटीबायोटिक का कोई रोल है, न ही जो है आपका कोविड में कोई रोल है।
हम्म।
तो लोग बट शुरू कर देते हैं, खांसी बहुत है, बट अगर उसके साथ साथ सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया कि बैक्टीरिया हो गया, तब रोल आ जाता है एंटीबायोटिक का, कि जैसे बहुत ज़्यादा बलगम आने लगा, पीला सिक्रीशंस नाक से होने लगा, बलगम से आ रहा है उस समय, तो इसलिए डॉक्टर की सलाह लीजिए, वह उचित एंटीबायोटिक होगा तो देंगे। अगर सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन सस्पेक्ट कर रहे हैं, अगर वह सिर्फ अभी वायरल डिजीज सस्पेक्ट कर रहे हैं तो एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं है, वो देंगे भी नहीं। तो इसलिए फॉलो अप में रहना जो है डॉक्टर की ज़्यादा ज़रूरी है, अपने मन से ना करें। प्लस कुछ घरेलू नुस्खे कर सकते हैं कि जो आपको जो है खांसी सब में आराम देता है, अभी डॉक्टर साहब ने बताया था जैसा।
बिल्कुल, तो उन्हीं होम रेमेडीज़ की बात करते हैं कि क्या कुछ घर में किया जा सकता है, और ज़ाहिर तौर पर बहुत सारे उपाय हैं जो लोगों को आज पता है, ऐसे में क्या करना है क्या नहीं करना है, आयुर्वेद के नियम क्या कहते हैं, इस पर एक बार बात करना ज़रूरी है। डॉक्टर राजगोपाला बताइए।
आ, मैं बोल रहा था कि अपना किचन ही एक फार्मेसी है और किचन में बहुत सारा ऐसे द्रव्य है, औषध औषध के रूप में भी काम करता है।
हम्म।
औषध और आहार में इतना ही अंतर है कि औषध अब मात्रा में लेना है, समय में लेना है और पर्टिकुलर उसका अनुपान सहपान वगैरह है उसके साथ लेना है।
हम्म।
आहार है जो पेट भरने के लिए लेते हैं, न्यूट्रिशन वैल्यू ज़्यादा होना चाहिए।
हम्म।
जैसे अभी पिछले कॉल जो किए थे वो बोल रहे थे तो ऐसे कंडीशन में गर्म पानी का प्रयोग करना, गर्म पानी हमेशा स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। गर्म पानी मतलब ऐसा नहीं है कि पानी रख दिया आधा घंटे तक उसको उबाला गर्म करना, ऐसा नहीं है। एक उबाल आना चाहिए, उसके बाद उसको उपयोग करना चाहिए। एंड अदरक है घर में, धनिया है, जीरा है, ये सब अपना पाचन संस्थान के लिए बहुत अच्छा है, डाइजेशन को करेक्ट करने के लिए अच्छा है। जिस आदमी का डाइजेशन अच्छा है, जिस आदमी का पाचन संस्थान अच्छा है, तो उस उसमें उनका व्याधि रोकने का शक्ति भी अच्छा होता है। अक्सर हम ये देखते हैं कि बुखार आया उसके साथ साथ पेट गड़बड़ होता है, पेट गड़बड़ ठीक हो गया उसके साथ साथ बुखार भी ठीक होता है।
हम्म।
ये सेल्फ लिमिटिंग डिसीजेस में अक्सर ये दे, देखा जाता है। तो घर, जैसे घर में तुलसी है, तुलसी का रस लेना, अदरक है, अदरक का रस लेना, थोड़ा आधी चमचे आधी चमची ले लीजिए, उसके साथ थोड़ा सा शहद मिला के दिन में एक या दो बार लेना, खांसी को कम कर देगा, बुखार को भी कम कर देगा, पाचन शक्ति को भी बढ़ा देगा। बट ऐसे नहीं है कि अच्छा है बोल के दस बार ले लेना, एसिडिटी बढ़ा देगा। ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। बिल्कुल।
एकदम सेफ बोला गया वस्तु भी शरीर का आरोग्य के लिए हानिकारक भी हो सकता है।
बिल्कुल।
मात्रा में उपयोग करना बहुत ज़रूरी है।
और जैसा आयुर्वेद कहता है भी कि वात पित्त कफ तीन तरह के दोष हैं, तो उन दोषों के हिसाब से भी आपकी, आपको क्या लेना है क्या नहीं लेना है ये भी आयुर्वेद में ध्यान देना होगा। तो इसीलिए आप भी मानते हैं कि किसी अच्छे विशेषज्ञ को दिखाकर तब कोई भी चीज़ शुरू की जाए?
ज़रूर ज़रूर मानता हूँ। वात पित्त कफ जैसे शरीर में है, ऐसे हमारा जो सीज़न है या ऋतु है, ऋतु अभी जो का समय है ऋतु संधि बोलते हैं हम, तो वसंत ऋतु से ग्रीष्म ऋतु के बीच का समय है।
हम्म। ठीक है।
तो इस समय में या ऋतु संधि काल में ऐसे व्याधियों का होना स्वाभाविक है, ये तो लिखा हुआ भी है।
हम्म हम्म। हम्म।
और जैसे डॉक्टर साहब बोल रहे थे कि वायरस और ऐसे सूक्ष्म जीवियों का ग्रोथ या स्प्रेड होने के लिए भी अच्छा अच्छा वेदर अच्छा मौका है बोल के, तो आयुर्वेद भी यही मानता है।
समय होता है ये। हाँ। बिल्कुल।
तो डॉक्टर्स का या वैद्य का परामर्श लेना बहुत ज़रूरी है जो भी करने से पहले।
बिल्कुल। ठीक है। रवि हमारे साथ जुड़े हैं, बिहार से हमें कॉल किया है। स्वागत है आपका रवि, प्रश्न पूछ सकते हैं आप, बताइए क्या सवाल है?
है मैम पैनलिस्ट से कि कोरोना Vaccination लेने के बाद जब भी खांसी टाइप की सिम्टम आ रही है, वो बहुत लंबा टाइम ले रहा है रिकवरी के लिए, one month, one and half month, fifteen days, recover नहीं हो रहा है, एंटीबायोटिक सूट नहीं करता जो डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, क्या रीजन हो सकता है?
हम्म हम्म। ठीक है। ठीक है डॉक्टर संजय।
देखिए, एंटीबायोटिक का एंटीबायोटिक की हर जगह रोल नहीं होता। एंटीबायोटिक जब तक आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं हो तब तक रोल नहीं होता। कई बार ये जो है लॉन्ग कोविड जिसको परिभाषित किया गया कि लॉन्ग कोविड के कारण ये इस पर लंबा चल रहा है, तो सिम्टोमेटिक रिलीफ देने के लिए जो भी उसकी दवा है वह उसको सिम्टम को कम करने के लिए सिर्फ दी जाती है। कफ सिरप ले सकते हैं कुछ भी, लेकिन एंटीबायोटिक इसका रोल नहीं कि एंटीबायोटिक रोल काम नहीं कर रहा, सही में एंटीबायोटिक काम नहीं करेगा, वह नुकसान आपके शरीर को देगा। एक तो अननेसेसरली एंटीबायोटिक लेना, दूसरा जो है जितने रेजिस्टेंस हमारे डेवलप हो रहे हैं कि एंटीबायोटिक काम नहीं कर रहा है दूसरे रोगों में भी, वो इसीलिए हो रहा है कि इसका जो है मिसयूज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है।
हम्म।
तो एंटीबायोटिक तो बिल्कुल ही बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेनी चाहिए। और ये पूरी दुनिया में देखा जा रहा है कि लॉन्ग कोविड के सिम्टम है कि कोविड होने के बाद ये सिम्टम जो है ज़्यादा हो रहे हैं। एक दो पब्लिकेशंस आए हैं कि हो सकता है ये हाइपर इम्यून रिस्पांस से संबंधित हो, तो Vaccination, कोविड होना, फिर से कोविड होना, ये उससे जो है एक और ज़्यादा रिस्पांस हो रहा है। बट इसके लिए अभी और एविडेंस जनरेट करने की ज़रूरत है। धीरे धीरे जब एविडेंस आएगा तो और ज़्यादा पता होगा। बट लॉन्ग कोविड है ये अभी तक हमें पता है, इसको डिफाइन ही किया गया, WHO ने भी डिफाइन किया है, सीडीसी ने भी डिफाइन किया है कि लॉन्ग कोविड क्या है। यही सिम्टम जो है जब चार हफ्ते के बाद भी रह रहे हैं तो उसको लॉन्ग कोविड ही कहा जाता है। चार हफ्ते के अंदर ठीक हो जा रहे हैं तो फिर उसको लॉन्ग कोविड हम नहीं कहते हैं। तो ये हो सकता है लॉन्ग कोविड हो।
ठीक है, ठीक है। डॉक्टर पद्मालय, जो दो बातें कही हैं, लॉन्ग कोविड और बार बार कुछ लोगों को कोविड हुआ है, तो ऐसे में होम्योपैथी कैसे मदद करेगा इन दोनों ही सिचुएशन में?
हाँ, कोई भी डिजीज़ होने के लिए हमें एजेंट, होस्ट, एनवायरनमेंट की डिपेंड करती है। तो जो होस्ट होती है वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल क्या है, उसका जो ससेप्टिबिलिटी है, उसका एक किसी चीज़ के लिए जो एजेंट है उसके लिए एफिनिटी क्या है और उसके लिए कौन सी एनवायरनमेंट में है।
हम्म हम्म
मतलब सारे लोग सभी चीज एजेंट को एक्सपोज हो रहे हैं, मगर सभी को सभी डिजीज़ वो डिजीज़ से वो आक्रमित नहीं हो रहे हैं और कोई कोई हो रहे हैं क्योंकि उनके अंदर में वो फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है वो एजेंट को ग्रो करने के लिए, और वो एजेंट एक अच्छा एनवायरनमेंट उसको मिलता है जिसके बदले वो अपना सिम्टम्स दिखा पा रहा है।
हम्म हम्म
और वो डिपेंड करती है किसका इम्यूनिटी किस तरीके से। इसी में जैसे अभी वो बोल रहे थे कि उनको वैक्सीन लेने के बाद ही ये बार बार खांसी हो रही है। आ, हमारे होम्योपैथी में एक टर्म टर्मिनोलॉजी है कि वैक्सीनोसिस, मतलब देखा गया है कि Vaccination के बाद कई सारे प्रॉब्लम होती है।
हम्म
तो इसको हम अभी जैसे सर बोल रहे थे कि मतलब वो हाई हाइपर इम्यून रिस्पॉन्स हो सकती है, वो चीज़ हम भी बोल रहे हैं, मगर अभी तक उसके लिए सफिशिएंट डाटा नहीं है, एविडेंस नहीं है।
हम्म हम्म
तो आज की तारीख में हम पूरे इस आलोचना चक्र में बोल नहीं सकते हैं कि ये एग्जैक्टली वैक्सीनोसिस सारे लोगों के लिए वो एक्सेप्टेबल नहीं है, मगर होम्योपैथी में ये बोला जा रहा है कि वैक्सीनोसिस है।
हम्म
जब अगर बहुत सारे डोज मिल जाता है जिनको, तो उनको रिपीटेड अटैक, क्योंकि वैक्सीन क्या होती है, एक लो
ठीक है। हम्म
काइंड ऑफ वो ये मिल रहा है वायरस का, तो वो वायरस अभी हो सकता है हमें वायरस को एक्सपोजर हो और ना हो, मगर यहाँ पे हम ज़बरदस्ती वायरस ही दे रहे हैं, तो फिर उसका इम्यूनिटी वो similar kind of symptoms produce करके फिर वो उसी डिजीज़ का अगेंस्ट में वो फिर क्योर कर, क्योर मतलब उसको प्रिवेंट कर रही है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। काम करती है, ठीक है। हम्म, हम्म।
तो सेम फॉर्म जो थ्योरी है होम्योपैथी है, मगर होम्योपैथी सिमिलर चीज़ नहीं होती है, सिमिलर काइंड ऑफ होती है, अगर डिफरेंट ओरिजिन का होती है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
ऐसा नहीं है कि सेम वायरस उनको दिया जाए, वो होती है कि सिमिलर टाइप ऑफ कुछ दूसरे चीज़ भी जब ह्यूमन बीइंग में दिया जा रहा है, ड्रग प्रूविंग हो रही है, वो similar kind of symptoms produce करती है, तो फिर जाके a similar type of symptoms produce होके उसी टाइप का मेडिसिन जब हम दे रहे हैं उसी डिजीज़ में वो ठीक हो रही है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और लॉन्ग कोविड जो हो रही है, क्योंकि हमारे अंदर जैसे कि आयुर्वेदा है में है वात पित्त कफ, ऐसे होम्योपैथी में है सोरा सिफिलिस साइकोसिस, क्योंकि डिजीज़ जो होती है एक एक्यूट डिजीज़ होती है, एक क्रॉनिक डिजीज़ होती है।
ठीक है।
अगेन एक्यूट डिजीज़ एक इंडिविजुअलिस्टिक डिजीज़ होती है, एक स्पोरेडिक डिजीज़ होती है, एक एपिडेमिक होती है।
हम्म। बिल्कुल।
जो इंडिविजुअलिस्टिक डिजीज़ होती है वो जो हमारा मेन कल्प्रिट है कि मतलब क्रॉनिक मायाज्म, उसका लैटेंट वो मोर और लेस एक फेज में इंसान नॉर्मल रहता है, अपेरेंटली हेल्दी रहता है, मगर वो जब कोई एक अनअवॉइडेबल कंडीशन में एक्सपोज होती है उसी टाइम पे उसका वो लैटेंट सोरा फिर एक्सपोज होके वो डिजीज़ प्रोड्यूस करती है।
हम्म। हम्म। ठीक है। बिल्कुल।
इसीलिए किसी किसी व्यक्ति में वो लॉन्ग कोविड देखने को मिलता है।
बिल्कुल, बहुत गहराई से और बहुत अच्छे से ब- समझाया है डॉक्टर पद्मालय ने इसके बारे में हमें। अ, डॉक्टर राजगोपाला, कहा जा रहा है, जैसे डॉक्टर साहब ने भी बताया था कि संक्रमण तो बहुत ज़्यादा तेज़ी से वेरिएंट फैला रहा है, खतरा कितना है, अ, उतना ज़्यादा खतरा अभी तक सामने नहीं आया कि बहुत ज़्यादा है, लेकिन अ, जब से भी कोविड की बात हुई है, जब से हम इससे जूझ रहे हैं, कोमॉर्बिडिटी वाले जो लोग हैं, जिनकी इम्यूनिटी वीक है, उन पर खतरा बहुत ज़्यादा है। तो खासकर कोमॉर्बिडिटी और जो वृद्ध लोग हैं, जो बुजुर्ग लोग हैं, उन्हें आयुर्वेद के नज़रिए से इस समय क्या करना चाहिए?
देखिए, कोमॉर्बिड कंडीशन में आता है कि जिसको लाइफ लाइफस्टाइल डिसीजेस या नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस बोलते हैं, ओबेसिटी, एक तो स्थौल्य, शरीर का वजन ब-, जो प्रमाण में होना चाहिए उसे बहुत ज़्यादा है तो, या Diabetes है या हाइपरटेंशन है, ऐसे कंडीशन में सामान्यतः उनका श-, रोग प्रतिरोधक शक्ति कम होता है और वो कुछ मेडिसिन लेते रहते हैं, उनमें ये अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शंस जो है उसका चांसेस ज़्यादा होता है।
हम्म। हम्म।
तो उसका प्रिवेंटिव मेजर्स लेना चाहिए उनको। जो आहार विहार जो पहले मैं बोला था, ऐसे ही आहार विहार का ध्यान रखना चाहिए और खासकर विहा-, खा-, खा-, खाने का आहार का ध्यान रखना चाहिए जो प्रो एक्टिव होके आता है, जैसे ठंडे वस्तु है या जो वायरस या वायरल डिसीजेस का बढ़ाता है, ऐसे चीज़ों को उनको अवॉइड करना चाहिए।
हम्म।
खाना पीना गर्म का पर्सनल प्रिवेंशन मेजर्स, Mask पहनना, ये सब करना चाहिए। उसके साथ साथ अनावश्यक बाहर घूमना, अनावश्यक बहुत लोग घूम, जमावड़ा होता है ऐसे जगह पे जाना, ये सबको उनको अवॉइड करना चाहिए।
हम्म।
और अपना जो बेसिक बीमारी है, जैसे सपोज Diabetes है तो Diabetes का जो दवा है उसको व्यवस्थित रूप से लेना भी ज़रूरी है।
हम्म,
तो शरीर का स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए उनको इसके इस, इस, इस समय में ध्यान रखना, जागरूकता रखना चाहिए।
बिल्कुल। डॉक्टर संजय राय, जो मैंने कोमॉर्बिडिटी के बारे में बात कही है, या बुजुर्ग लोग हैं या बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे जो हैं, अब तक की स्टडीज़ क्या कह रही हैं, और ख़ासकर जो नए वेरिएंट्स आपने बताया कि सितंबर में भी केस रिपोर्ट हुआ था, क्या पता चल पा रहा है इसके बारे में?
देखिए देखिए जहाँ तक नए नए बच्चों की बात है तो बच्चों में डिजीज़ बहुत ही माइल्ड है। देखिए बहुत सी कंट्री ने तो छः महीने के बाद से बच्चों को देना, छः से बारह साल, हमारी कंट्री में बारह साल से कम के बच्चों को अभी तक वैक्सीन नहीं लगी है।
शुरू कर दिया। हम्म। हम्म, हम्म।
और आप कंपेयर कर लें तो कहीं भी किसी भी दुनिया में जहाँ वैक्सीन लगी भी है और नहीं लगी है, बच्चे प्रोटेक्टेड हैं। ऐसा नहीं कि हमारे बच्चे बहुत ही, चाहे वो डेल्टा वेव आया जब पूरा कोहराम मचा गया, उस समय भी बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी।
हम्म।
जैसे बड़े लोगों में करीब 1.5 परसेंट के आसपास डेथ हो रही थी जब तक पॉपुलेशन ससेप्टेबल था, मतलब 10 लाख लोगों को अगर कोविड हो रहा था करीब 15,000 की डेथ हो रही थी।
हम्म। हम्म, हम्म।
बच्चों में जो रिपोर्टेड है दो डेथ हो रही थी, बस 10 लाख को हो रहा था तो 18 साल से कम के बच्चों में दो, और उन, वो भी जो है जैसे डॉक्टर साहब ने बताया था बहुत ही मॉर्बिड ओबेज है, मतलब मोटापा भी जो है वो भी एक बीमारी टाइप का मोटापा है, या उनको Cancer ये सब है, जिन बच्चों में ऐसे भी मॉर्टेलिटी ज़्यादा होती है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो एक तरीके से कहा जा सकता है कि बच्चों में ये खतरनाक बीमारी है ही नहीं।
हम्म।
आप कई बार तो कि बच्चे इन्फेक्ट भी हो गए, और हमारी कंट्री में जो आईसीएमआर ने सर्वे किया था ओमिक्रॉन से पहले ऑलमोस्ट 70 परसेंट बच्चे जो है 60 टू 70 परसेंट के बीच में उस समय इन्फेक्ट हो गए थे सेकेंड वेव के बाद ही, और ये पता है कि लंबे समय तक प्रोटेक्शन देता है, तो बच्चे हमारे प्रोटेक्टेड हैं, बच्चों को लेके चिंता नहीं करनी चाहिए, नहीं पेरेंट्स को चिंता करनी चाहिए।
हम्म।
और इसीलिए सरकार ने शायद ये बच्चों को Vaccination,
चिंता नहीं करें, लेकिन उनके खान-पान और दिनचर्या का ध्यान ज़रूर रखें।
हाँ खान पान खान पान तो हमेशा अच्छा होना चाहिए, चाहे बुजुर्ग का हो चाहे बच्चों का हो, बैलेंस डाइट लेनी चाहिए।
हाँ।
वो इम्यूनिटी के लिए भी ज़्यादा ज़रूरी है कि बैलेंस, अच्छी बैलेंस डाइट लेते रहें। जो भी उस उम्र के लिए बैलेंस डाइट है, मतलब मिक्स डाइट लेते रहें, फ्रूट का सेवन हमेशा करें, ये सब जो है मिक्स आता है हमारे बैलेंस डाइट में, तो वह लेते रहें, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएं। बुजुर्ग भी जो है नेचुरल वे में अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएं, क्योंकि एक बार ऑलमोस्ट इस कंट्री में तो ऑलमोस्ट सबको नेचुरल इन्फेक्शन हो गया है।
हम्म।
तो उसमें देखिए जिनको कोमार्बिडिटी थी, जिनको जो है Diabetes था या आपको Cancer था या कुछ जो भी कोमार्बिडिटी थी, उनमें मॉर्टेलिटी ज़्यादा हुई, मतलब उनकी मरने की दर जो है ज़्यादा थी, हो गई। लेकिन जो लोग बच गए हैं उनको चूंकि नेचुरल इन्फेक्शन भी हो चुका है, वैक्सीन भी लग चुका है, तो हाइब्रिड टाइप की इम्यूनिटी हमारी कंट्री में वह काफ़ी लंबे समय तक प्रोटेक्शन दे रहा है। तो अभी ऐसा देख के नहीं लगता कि बहुत बड़ी समस्या आने वाली है इन लोगों को भी, क्योंकि उनको दोनों ही इन्फेक्शन भी हो चुका है, उस इन्फेक्शन से भी बच चुके हैं मेजॉरिटी ज़्यादातर लोगों में, क्योंकि शायद ही कोई ऐसा बचा है जो हमारा सर्वे सीरो सर्वे बताता है कि कोई इन्फेक्शन से बच गया है। तो इन्फेक्शन भी हो चुका है उनको, वैक्सीन भी लग चुका है, उसके बाद भी इन्फेक्शन हो चुका है, तो now they are better protected.
ठीक है, एक कॉलर और जुड़े हैं, अ, हमें लाल मोहर ने कॉल किया है, असम से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। स्वागत है लाल मोहर जी, बताइए क्या प्रश्न है आपका, सवाल पूछ सकते हैं आप लाल मोहर जी, बताइए। ठीक है, इस समय लग रहा है उनसे संपर्क टूट चुका है। अ, डॉक्टर पद्मालय, जिस तरह से डॉक्टर साहब बात कह रहे हैं, लेकिन जाहिर सी बात है कि डरना नहीं है लेकिन लापरवाह भी नहीं रहना है, थोड़ा सचेत होकर रहना है, तो इसे लेकर आप क्या कहेंगे?
डेफिनेटली कोई भी डिजीज़ हो, हमें आमतौर पे हमारा मेन एम है कि हम हमारा Health को हम ठीक रखें। तो Health को ठीक रखने के लिए हमें तो एनवायरनमेंट में जब हम एक्सपोज हो रहे हैं तो डिफरेंट काइंड्स ऑफ एजेंट्स आ रही है, तो सभी के लिए हमें हम हमेशा तो डर रहता है किसी ना किसी की चीज़ से हम अफेक्ट हो सकते हैं, मगर इसलिए ऐसा नहीं कि डर के मारे हमें घर से ना निकलना है, ना हमें अपने कामकाज ना करनी है, सब कुछ करेंगे, मगर उसके साथ हमें हमारा कुछ अ, मतलब प्रिवेंटिव मेजर वो भी हमें मेंटेन करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेनली हमें आहार, विहार, निद्रा, ये तीनों पर हमें पूरा ध्यान रखना पड़ेगा।
हम्म।
सही समय पे खाना खाना, सही मात्रा में खाना खाना, ऐसा नहीं कि जो हमारे यहाँ के हमारे जगह में जो ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन है उसी एरिया में जो क्रॉप पैदा होती है उसी को हम सेवन करें।
हम्म।
जैसे हम हमारे खाने में अभी मिलेट्स ईयर भी पालन किया जा रहा है, तो हम हमारे खान पान में मिलेट्स को भी हम अप्लाई करें, ऐड करें।
बिल्कुल। हम्म।
जैसे क्योंकि इसमें भी ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम है, तो हम मिलेट्स को ज़्यादा हमारे खान खान पान में डालें। और बच्चे जैसे होते हैं जंक फूड, फास्ट फूड ये ज़्यादा ले रहे हैं, और इवन बड़े भी हम वेस्टर्नाइज हो रहे हैं, हम अप, अपने खान पान में पूरा चेंज लाए हैं, उसको भी हमें ख्याल रखनी पड़ेगी।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
हम अपने स्वदेशी जो फूड है उस पर हम ज़्यादा विचार रखेंगे और सही मात्रा में विटामिन्स, मल्टी जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स सारे के ऊपर हम जोर डाल के हम सही मात्रा में अपना खान पान का सेवन करेंगे।
हम्म।
जैसे विटामिन डी को भी हम एक्सपोज होनी चाहिए, क्योंकि आजकल सारे लोग एसी में रहते हैं, अंदर ही रहते हैं, तो विटामिन डी का हमें टाइम टू टाइम थोड़ा धूप में निकलना है।
बिल्कुल।
बच्चे अभी ज़्यादा इंडोर गेम खेलते हैं, टीवी में रहते हैं, मोबाइल में रहते हैं, तो उनको भी बाहर भेज के खेलना, मतलब जो है कि हमारा आहार विहार आचार व्यवहार में बहुत परिवर्तन लाना पड़ेगा।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। बहुत सारी छोटी-छोटी बातें हैं। बिल्कुल।
मेनली सारे डिजीज़ अभी जो है, मतलब जो हमें इन्फेक्टिव डिजीज़ होती है वो भी ड्यू टू हमारा लाइफस्टाइल उसमें भी हमारा डिजीज़ को हम और प्रोग्रेस कर लेते हैं, मतलब ख़राब की ओर वो चला जा रहा है ड्यू टू our lifestyle.
हम्म। बिल्कुल। ले जा रहे हैं, बिल्कुल ये बिल्कुल। और ये बात शायद कोविड के टाइम में थोड़ी बहुत समझ में आई डॉक्टर संजय राय, जब दिनचर्या की, जैसे मैंने कहा लाइफस्टाइल की बात जो हम कर रहे हैं और लाइफस्टाइल रिलेटेड जो डिजीज़ेज़ हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही हैं, तो ऐसे में आपको लग रहा है कि जो इम्यूनिटी है उसका कहीं ना कहीं सीधा संबंध स्ट्रेस लेवल से और बाकी इन सब चीज़ों से है, और ये समझ रहे हैं क्या आप लोग?
जी हाँ, समझ के रहे हैं, तो आज से नहीं हज़ारों साल से पता है, बहुत से पब्लिकेशन आ गई कि स्ट्रेस लेवल अगर आपका ज़्यादा है तो इम्यूनिटी शरीर की कम रहेगी, उसमें कई तरीके के इन्फेक्शन हो सकते हैं।
हम्म। हो सकते हैं।
ये तो ये तो नोन है। Plus during Covid time restriction के कारण लोग घर के अंदर रहे तो फिजिकल एक्टिविटी बहुत कम होगी।
हम्म।
जो ये Diabetes अचानक कुछ बढ़ा है या अनकंट्रोल्ड Diabetes हुआ है, उसमें सबसे बड़ा रोल है, क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी जो है जब हम करते हैं तो फिजिकल एक्टिविटी का बहुत ही बड़ा रोल होता है इन बीमारियों को कंट्रोल करने में, जो स्पेशली लाइफ स्टाइल डिजीज़ है वह जो है कहीं ना कहीं से जो है ड्यूरिंग कोविड जो है ज़्यादा हुआ, और उसका एक सबसे बड़ा कारण है हमारी जो दिनचर्या है उसमें चेंज हो जाना।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम घर से बाहर नहीं जा रहे थे, लॉकडाउन था, या लॉकडाउन खुलने के बाद भी हम ज़्यादातर ज़्यादातर तक जो है घर के अंदर रहे, व्यायाम हमने बिल्कुल बंद कर दिया, फिजिकल एक्सरसाइज अगर बंद कर देंगे तो ये लाइफ स्टाइल डिजीज़ होने के चांसेज हैं। रिस्ट्रिक्शन फूड में भी जो है, क्योंकि हम बाहर नहीं जाते थे तो वैरायटी ऑफ आइटम्स नहीं लाते थे, तो एक बैलेंस डाइट जैसे मैडम कह रही थी, बैलेंस डाइट का बहुत ही बड़ा रोल होता है कि क्या खाएं, कितनी मात्रा में खाएं, तो क्या खाएं ज़्यादा ज़रूरी होता है कि और कितनी मात्रा में खाएं।
हम्म।
बैलेंस डाइट नहीं करेंगे आप, डिफरेंट वैरायटी नहीं लेंगे तो शायद जो है आपकी इम्यूनिटी जो है ओवरऑल इफेक्ट उस करेगा ही करेगा, और फिर अगर इम्यूनिटी कम होगी तो और भी प्रॉब्लम आ सकती है, कोविड नहीं बाकी भी इन्फेक्शन आपको हो सकते हैं। तो इसका प्रूवन रोल है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। एक आखिरी कॉलर हमारे साथ कार्यक्रम में अहमद जुड़े हैं, उत्तर प्रदेश से इन्होंने हमें कॉल किया है। अहमद साहब, शुक्रिया कॉल करने के लिए। बताइए क्या प्रश्न है आपका, पूछिए।
तो मैम हमें काफ़ी दिनों से खांसी हो रही है।
जी।
उसकी वजह से हमें खांसते खांसते मसल्स वगैरह जो होती हैं, पेट में जो है दर्द होने लगा है और Cough बहुत कम निकलता है।
हम्म। अच्छा, आपने किसी डॉक्टर को अभी तक दिखाया है?
हाँ, डॉक्टर को दिखाया तो अब रिलीफ मिला, लेकिन कभी कभी इतना बुरी तरह से फंदा लगता है।
ठीक है, कितने समय से खांसी है आपको?
करीब हो गया तीन हफ्ते हो गए।
ठीक है, और एक बात बताइए, आपने डॉक्टर को दिखाया, उन्होंने कोई वजह बताई है स्पेसिफिक क्यों है खांसी?
वजह तो नहीं बताई, बस ये उन्होंने अपना इलाज शुरू कर दिया, उससे सिरप दिया है और दवाई दी है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। अहमद खान को भी तीन हफ्ते से करीब खांसी है और कह रहे हैं इतना है कि उनको पसलियों में और मसल्स में दर्द होने लग जाता है। क्या कर सकते हैं ये?
नहीं, खा, खा, खांसी का कारण क्या है वो देखना है।
हम्म।
पहला प्रश्न ये है कि आपको क्या तंबाकू वगैरह सेवन करने का आदत है?
आप स्मोकिंग, धूम्रपान या
बीड़ी बीड़ी सिगरेट ऐसे कुछ, गुटखा, पान?
देखिए, ये तंबाकू वगैरह सेवन करते हैं, ऐसे जो हैबिट्स है ये Respiratory illness और ऐसे कंडीशन को और ख़राब कर देता है।
हाँ। हम्म।
अगर ऐसे कुछ आदत है तो उसको पहले छोड़ना चाहिए और उसके उसके बाद दवा करना चाहिए। बोल रहे हैं कि राहत तो मिला है तो शायद उसी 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 को आगे बढ़ाना है।
हाँ। ठीक है।
लॉन्ग कोविड में या आईएलआई इसमें भी जब शरीर थोड़ा ढीला हो जाता है तो ऐसे कंडीशन, ऐसे लक्षण थोड़ा लंबा समय चलता है। तो आहार में और उनका आदत में थोड़ा परिवर्तन करते हुए दवा अगर लेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा।
हम्म ठीक है डॉक्टर संजय राय, मैं चाहूँगी आखिर में आप एक सलाह ज़रूर दें। खांसी को लेकर सवाल आए हैं हमारे पास और लंबी खांसी चल रही है। आपने एक लॉन्ग कोविड की भी बात कही और दूसरा हो सकता है कि कोई और कारण हो। ऐसे में सही इलाज, सही दवा और सही कारण का पता होना कितना ज़रूरी है?
देखिए, लोग घबराएं नहीं, फ्लू हो सकता है, कोविड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
हम्म।
जो घबराए नहीं और अपने आप सेल्फ मेडिकेशन न लें। स्पेशली एंटीबायोटिक जो है सरकार भी बार बार कह रही है एंटीबायोटिक यूज न करें, वह ज़्यादा नुकसानदेह समाज के लिए भी और खुद के लिए भी है। ये अगर काम कर लें, अगर ज़्यादा प्रॉब्लम होती है आप डॉक्टर की सलाह से कोई भी दवा ले सकते हैं, वह नहीं लेना चाहिए।
हम्म।
सेल्फ मेडिकेशन को बंद करें। लॉन्ग कोविड हो सकता है, लॉन्ग कोविड होगा तो धीरे धीरे जो है अपने आप जो है वो भी एक तरीके से सेल्फ लिमिटिंग है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन ज़्यादा है तो एंटी इन्फ्लेमेटरी देते हैं, उससे रिलीफ मिलता है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि लॉन्ग कोविड का कोई इलाज ही नहीं होता है, बट वो उतना कारगर नहीं है लॉन्ग कोविड, वो धीरे धीरे ही ख़त्म होता है, <clears throat> इसीलिए उसको लॉन्ग कोविड नाम ही दिया गया है।
जी।
तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, एंटीबायोटिक खुद नहीं लेना है और डॉक्टर की सलाह लें बस।
बिल्कुल। और इसी के साथ समय यहीं पूरा हो गया है आयुष्मान भव में आज के अंक का। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर संजय राय आपका, डॉक्टर राजगोपाल आपका, डॉक्टर
Thank you.
Thank you thank you.
पद्मालय रथ, आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ आयुष्मान भव में आज जुड़ने के लिए। तो जब तक कोरोना के मामलों में एक स्पाइक, एक बढ़त देखी जा रही है, तब तक सभी लोगों को इससे बचाव के लिए जो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर है उसका पालन सबसे पहले करना है, अपनी इम्यूनिटी को खुद ही स्ट्रांग रखना है और जो एक नियमित दिनचर्या के पालन की बात कही जाती है वो सिर्फ कोविड के दौरान ही नहीं बल्कि जीवन भर एक जीवन शैली को अपने बेहतर बनाकर चलेंगे तो सिर्फ कोविड ही नहीं हर बीमारी से अच्छे से लड़ा जा सकता है। और अगर कोई लक्षण दिख रहा है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं और उसके पीछे का कारण जानें। यही सबसे अच्छा तरीका हो सकता है कोविड से बचने का, इसके खिलाफ लड़ाई का। अपना अच्छे से ख्याल रखिए और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।